ठुस्षाइन, आज तु जेल से रिया हो रहा है आहा पबारक हो जब तक दिल नहीं मिलते हैं हम हाथ नहीं मिलाते दोस्ति के नाते ना सही दुश्मानी के नाते ह Mitsub機 सोच ले जब मैं दुश्मान के साथ हाथ मिलाता हूँ तो उसके हाथ की जीवन रेखा ही मिठ जाती है, वे! मेरे जाने के बाद बेबस कैदियों पर जुलमत धना ये तेरा मश्वरा है ये धमकी जो भी है इसे अपने कॉल रख बाकी रही कैदियों की बात यहां का हर कैदी मेरी मर्जी से जिएगा और मरेगा, वे! तो तुम उनके खुदा बनना चाहते हो बनना चाहता हूँ, और खुदा बनूगा भी दिल उनका होगा, लेकिन उनकी धड़कनों पर मेरा कबजा होगा और मैं ये भी फैसला करूँगा कि कौन कैसे जीए, कब तक जीए, मरे तो कैसे मरे होए चिलर, एक बात याद रख, तो जैसे खुदाओं के चेहरे की आरती नहीं उतारी जाती, चेहरा ही उतार लिया जाता है जिस तरह लोग अपने घर के दर्वाजे पर निम्बू और मिर्ची टांगते हैं न, उसी तरह मैं तेरे चेहरे को जेल के दर्वाजे पर टांग दूगा ताकि फिर कोई राक्षिश इस वर्दी में अंदर ना दाखिल हो सके खुदाहफिस अरे जा बहुत देखे तेरे जैसे होए तू जा यार जा या लाह आजीद का मुबारक दिन है हर घर में खुशिया मनाई जा रही है लेकिन ये घर उन खुशियों से महरूम है या मेरे लाह इससे पहले कि इन आखों में अपने आउलाद को देखने की रोशनी ही न रहे तू मुझे अपने लाल से मिला दे परवर्दिगार आज एक माह तुझे अपनी नमाज और रोजों का सिला मांगती है मुझे अपने लाल से मिला दे मेरे लाह अमीजा बमागयमॉ लगया ... अमीजाए तु मागया तु मागया रजिया कौन है अम्मी अरे देख तो कौन आया है अम्मी कौन आया है भाई-जान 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 शुकर है अल्ला तेरा भाई-जान तो रो क्यों रही है मैं रो नहीं रही हो नहीं भाई-जान मैं तो इन मोतियों से आपकी नजर उतार रही हूँ अरे रुला दिया इसको इतने सालों बाद ये घर आया है इसके लिए कुछ खाने के लिए लाना जारे दिया है अब हिलाई यहां बैठ कैसा है तू मेरे सरप तो तेरी दुआओं का साया था मा पर देख रहा हूं इन पांथ सालों में मेरी मा मेरी बहन को कितनी तकलीफे जहलने बड़ी यह तो उमर की थकन है बेटा लेकिन तेरे मात्य की लकीरे तेरी दुखों की दास्तान सुना रही है तेरी आखे कह रही है कि तो एक रात भी चैन की नहीं नहीं सोया अब तू घर आ गया है चैन से दो रोटी खा लिए आराम कर देख लिया भवानी परसाद लल्ला से टकराने का अंजाम अपनी बर्बादी का बिश्ट तो ने बोया है फसल मैं काटूंगा जेल से जूरते ही तेरा नामों निशान में दादूगा कर दो कर दो हुसेन तू किसे मारने जा रहा है उसे अमीचान जिसने हुसेन के मात्य पर मुझरिम का दाग लगा दिया पांच साल में जेल की सलाखों के पीछे तिर्फ इसी दिन का इंतसार का रहा कर रहा था कि जब मैं जेल से निकलूंगा और उसे उसकी जिन्दगी से आसाद करतूंगा तो फातिमा का बेटा खून करेगा उसन के नाम के साथ कर्बला की तारीक जुड़ी हुई है उन्होंने उन जालमों को माफ नहीं किया बलकि उस जिहाद में खुद शेहिद होगे मुझे तेरे फैसले पर इतराज नहीं पर मुझे इतना बता कि तेरे बाद तेरी मा और तेरी बहन का क्या होगा फिर भी तू अपनी मन की करना चाता है तो बेशक जा मार डाल उस भवानी को ताकि जिन्दे के भर तेरे बहन के हतेली मेहंदी को तरसे और मेरा जनाज़ा तेरे कंदो को मैं जानती हूँ इन पांच सालों में क्या भीती होगी तुझ पर क्या कुछ सहा होगा तुने लेकिन अपना इंतकाम पूरा करने से पहले तुमें एक भाय का फर्ज अंजाम देना है अपनी बहन के हाथ पीले करते पिर मैं तेरे इंसाफ के रास्ते में नहीं आओंगी बेटा हुसेन बेटा अब ये गुसा छोड़ा बहुत सारी जिम्मेदारियां तुझे निभानी है आओ देखो बेटा तुझे तेरी अम्मी चान की कसम है जब तक अपनी बहन को डोली में बिठा कर रुकसत नहीं करेगा तु किसी पर हाथ नहीं उठाएगा ये मम्ता की बंदिशों का धागा है